आज मुझे बताएंगे एक इसे बिजनस आइडिया के बारे में जिसको आप करके महीना में दोस्ते अधाई लाक रुपया आराम से कमा सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों इस वीडियो आपको पूरी डिटेल से बताएंगे कि यह बिजनस क्या है कि बिजनस कई से करेंगे इसमें कौन-कौन से मचीन खरना होगा इसके लिए कौन-कौन से रामेटल की ज़वत होगी यह मचीन कहां से खरदेंगे इसका ट्रेनिंग कहां से लेंगे इसका मार्केटिंग कहां करेंगे यह प्रोड़क्ट जब तयार करेंगे तो यह सब पूरी गंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-नए बिजनिस आइडियाज और नए नी जयनकारी के वला के लिए दोस्तों वीडियो में जो मसीन आपको दिख रही है वह है आमोनियम-foil से कंटेनर बनाने की मसीन जिसे अल्मोनियम-foil कंटेनर बेकिंग मसीन कहते हैं और आपको बजार में यह मसीन सिंगल-कैविटी, डैल-कैविटी और स्री-कैविटी मौल्ड के साथ सेमी ऑ소तॉमी और फुल्ली ऑ-टोमेटिक में मिल जाएगी और इस मसीन के जरिए अलग-अलग साइज और डिजाइन के कंटेनर और क्लेट को बनाना बहुत ही असान है जैसा कि आपको विडियो में दिख रहा है मसीन में एक साइड अल्मुनियम फॉयल का रोल लगा हुआ है और मसीन में लगे डाई के हिसाब से मसीन अपने आप अल्मुनियम फॉयल के बॉक्स त्यार कर रही है और ऐसे प्लांट को अपक्योवल एक ओपरेटर और दो हेल्पर की मदद से बड़े अराम से चला सकते हैं तो दोस्तो पहले इसके manufacturing process को देखते हैं और फिर समझते हैं कि इस business को शुरू करने में total investment कितना लगेगा कौन-कौन से registration की जुरत होगी, marketing कैसे कर सकते हैं और raw materials और machine कैसे खरी सकते हैं तो वीडियो देखते रहे हैं दोस्तो मसीन से जो waste निकल रहा है यह waste भी बिग जाता है यानि waste को भी आदेस ज़्यादा rate पे बेचा जा सकता है और अगर बात करें ammonium foil container बनाने की machine की तो इस machine के जरीए आप 100 के आसपास container एक minute में बना सकते हैं और आप 8 घंटे काम करके 35 यर से 40 यर container त्यार कर सकते हैं और यह machine आपको semi-automatic और fully automatic में मिल जाएगी यह 3 phase bisley से चलती है और इसके लिए 410 bolt की bisley की जुरत होती है और यह machine आपको बजार में 12,00-18,00,00 रुपीज में मिल जाएगी यानि जैसे machine की capacity वैसा machine का price और fully automatic machine की जरिये इस business की शुरुआत आप 20-22,00,00 रुपीज में कर सकते हैं और अगर आपके पास finance की problem है तो आप manufacturing unit के तहट आप loan के लिए भी apply कर सकते हैं और ऐसे plant के लिए loan भी बड़ी असानी से मिल जाता है दोस्तों अगर बात करें almonium foil container के marketing की तो इसका इस्तमाल लगबग हर restaurant, hotels, ढाबा, food stalls, supermarket, bakery shop, sweet shop इत्यादी के दवारा किये जता है उनके दवारा त्यार foods, sweets को pack और serve करने के लिए क्योंकि almonium foil में pack किये गए खाने को बीना खराब हुए ज़्यादा सज़्यादा देर तक रखा जा सकता है और इस business में success के लिए आपको market में थोड़ी research करनी होगी आपको पता करना होगा कि आपके competitor किस quality का container बना के किस price में बेच रहे हैं और इसके लिए आपको hotels, restaurant, bakery shop, इत्यादी से contact बनाने होगे और उनकी requirement को पता करना होगा इसके अलावा आप अपने area के wholesaler और distributor को भी अपनी pricing और sample दिखाएं और market के हिसाब से अपना price set करें और शुरुवात में उस size और design के container बनाए जिनकी demand सबसे ज़्यादा है यानि जो ज़्यादा बिक रहा है और गाहों से ज़्यादा सहरों में इसे promote करने की कोसिस करें वहीं दोस्तों इस business के लिए जो main raw materials है वो है aluminum foil और इसके supplier आपको हर बड़े सहर में मिल जाएंगे जिनके जरीया आप इपने business के लिए raw materials खरीब सकते हैं दोस्तों आपको यह aluminum foil बजार में अलग-अलग micron में मिल जाएगा जैसे 7 micron, 9 micron ये 11 micron इत्यादी और बजार में आपको यह foil 1500-200 rupees per kg के आसपास मिल जाएगा और आप अपनी जूरत के हिसाब से यह roll order कर सकते हैं और आपको aluminum foil के अलावा अपने द्वारत त्यार container को pack करने के लिए कुछ packaging materials की विजुरूत होगी जैसे corrupted box, tape त्यादी दोस्तों इस business को शुरू करने से पहले आपको कुछ registration कराने की विजुरूत होगी जैसे आपको अपने business का registration ROC के अंतरगत कराना होगा आप individual, partnership, private, limited के अंतरगत अपने business का registration करा सकते हैं इसके साथ ही साथ आपको खुद को अद्योग अदार में भी register कराना होगा और trade license के लिए भी apply करना होगा इसके अलावा GST का भी registration कराना होगा और BIS certification की भी जुरूत पड़ेगी आप जहां से ये machine खर देंगे आपको training भी वहीं से मिल जाएगी दोस्तो आपको इस business को सुरू करने में कोई भी दिक्कत आती है या फिर कोई information चाहिए तो आप हम से comment करके भी पूसकते हैं और हम उसका तुरंत reply करेंगे तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो जो पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नहने business ideas पहुँचे सबसे पहले आपके पार